Hey guys, my name is Deepak Sharma and I would like to welcome you all on Coaching Wale digital application. मैं दीपक शर्मा Coaching Wale ऐप पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। सो, दोस्तों यार आज मैं आप लोगों के लिए कुछ स्पेशल चीज़ लेकर आया हूं और मुझे बिलीव है कि उसको देखकर आपको बिल्कुल मज़ा आने वाला है। सो, मैं क्या लेके आया हूं आपके लिए, आज मैं आपको मैथमेटिक्स के लिए कुछ शानदार सी शॉर्ट ट्रिक, कुछ शानदार सा फॉर्मूला, कुछ शानदार सी ऐसी चीज़ बताने जा रहा हूँ जो शायद आप लोगों ने अब तक नहीं देखी होगी। बिल्कुल आप सही सुन रहे हैं, शायद आप लोगों ने अभी तक नहीं देखी होगी। क्या बताने वाला हूं मैं यार, मैं आपको एक बेसिक सी चीज़ बताने वाला हूं Multiplication के बारे में। हालांकि आप लोगों ने Multiplication अभी तक पढ़ा होगा, right, since beginning of your schooling आप लोग Multiplication कहीं ना कहीं पढ़ते हैं, पर मैं जो आपको बताने वाला हूँ एक इनडायरेक्ट अप्रोच है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं मैं आपको क्या समझाने वाला हूँ। Please have a look. Suppose यार आप लोगों को दो नंबर्स को Multiply करना है। मान लीजिए यार ये दो नंबर मैंने आपको दिए और मैंने बोला इन दोनों नंबर को क्या करना है, Multiply करना है, राइट। सो आप लोग जनरली क्या करते हैं, आप क्या करते हैं यार, थ्री को टू से Multiply करते हैं, सो रिजल्ट आता है सिक्स। फिर आप थ्री को थ्री से Multiply करते हैं, रिजल्ट आता है नाइन, ऐसा ही करते हैं। फिर आप क्या करते हैं यार, एक क्रॉस लगाते हैं यहाँ पे, ठीक है। फिर आप क्या करते हैं, टू को टू से Multiply करते हैं, रिजल्ट आता है फोर। फिर आप टू को थ्री से Multiply करते हैं और रिजल्ट आता है सिक्स, राइट। उसके बाद आप क्या करते हैं, यहाँ पे टोटल कर लेते हैं, this is six, nine plus four thirteen, six plus one seven, और रिजल्ट आ जाता है सेवन थ्री सिक्स, राइट। अब मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि आपने ये क्यों मार्क किया, आपने क्रॉस क्यों लगाया? सो, आपका जवाब होगा सर पहले हम लोग इस नंबर से Multiply करते हैं, सो ये फर्स्ट डिजिट हो गया, देन ये सेकंड डिजिट हो गया, तो सेकंड डिजिट में हम लोग चूंकि शिफ्टिंग कर रहे हैं इनडायरेक्टली नंबर की, राइट, तो हम लोग क्या कर देते हैं, क्रॉस यहाँ पे लगा देते हैं, ठीक है। अब चलिए मैं इसी ऑपरेशन को आपको एक दूसरे तरीके से करके दिखाता हूँ, ठीक है। लेट अस सपोज यार जो फर्स्ट नंबर है मैं उसको बोल देता हूँ यार x of t, right, okay, let's say this is x of t, this is thirty two, and my second number is h of t which is twenty three, right. अब मैं क्या कर रहा हूं, इस नंबर को रिवर्स कर रहा हूं। रिवर्स का मतलब अगर ट्वेंटी थ्री है तो मैंने इसको बना दिया थर्टी टू, मतलब h माइनस टी, ओके। मैंने क्या किया, ट्वेंटी थ्री का रिवर्स ऑपरेशन लगा दिया, ट्वेंटी थ्री को मैंने बना दिया थर्टी टू, राइट। अब हम क्या कर रहे हैं, इसको Multiply करते हैं। चलिए अब देखिए Multiply कैसे करना है, ध्यान से देखिए। इस थर्टी टू को मैं सबसे पहले इस तरह से लिखूंगा कि इन दोनों की ओनली एक एक डिजिट क्या करे, ओवरलैप करे। फॉर एग्जाम्पल इस थ्री के नीचे टू है, दोनों नंबर की ओवरलैपिंग हो रही है, Multiply करिए, थ्री टू जा सिक्स, सो रिजल्ट आ गया यार आपका सिक्स, ओके। अब क्या करना है आपको, इस थर्टी टू को फिर से एक पोजीशन शिफ्ट करना है राइट हैंड साइड पे। सो अगर आप राइट हैंड साइड शिफ्ट करेंगे तो ये दो इसके नीचे आ जाएगा, थ्री इसके नीचे आ जाएगा, राइट। अब Multiply करते हैं, चलिए यार, तो थ्री थ्री जा नाइन, टू टू जा फोर, नाइन प्लस फोर कितना हुआ, नाइन प्लस फोर हुआ थर्टीन, और इस थर्टीन को आपको यहाँ लिखना है, ओके। थर्टीन को भी आपको क्या करना है, शिफ्ट करके लिखना है, ठीक है। अब क्या करते हैं यार, इसको एक बार और शिफ्ट करते हैं। सो अगर एक बार और शिफ्ट करूंगा तो क्या होगा, अगर एक बार और शिफ्ट किया तो ये थ्री और शिफ्ट हो जाएगा यहाँ पे, मतलब ये यहाँ चला जाएगा और ये टू यहाँ चला जाएगा, राइट। अब वापस से Multiply करते हैं, सो थ्री टू जो होता है सिक्स, इधर कुछ है नहीं Multiply करने के लिए, सो रिजल्ट आ गया यार सिक्स। और इस सिक्स को फिर से यहाँ पे राइट हैंड साइड क्या कर देते हैं अपन लोग, शिफ्टिंग कर देते हैं, ठीक है। अब अगर एक बार और मैं यहाँ से शिफ्ट करूँ तो कोई बेनिफिट नहीं है, क्योंकि थ्री अब क्या करेगा, इसको पास करके आगे निकल जाएगा और फिर ओवरलैपिंग होगी नहीं नंबर्स की, राइट। चलिए अब टोटल करते हैं। टोटल क्या यार, six plus one seven three six, और रिजल्ट आया सेवन थ्री सिक्स। ये देखिए, तो मैंने आपको क्या दिखाया, मैंने आपको दिखाया यार एक सिंपल नंबर लिया जिसको हमने Multiply किया, राइट। उसके बाद मैंने दो नंबर वापस से वही नंबर लिया, रिवर्स किया, उसकी शिफ्टिंग करी और फाइनली जब टोटल रिजल्ट आया तो वो वही रिजल्ट था जो ये था, राइट, है ना मैजिक। ओके, सो रिजल्ट आया यार seven three six seven three six. Okay, अब आप सोच रहे होंगे यार सर ये फंडा आया कहाँ से आपके दिमाग में, ठीक है। चलिए अब इसकी बैकएंड स्टोरी भी बता देता हूँ, ठीक है। यार बैकएंड स्टोरी ये है, मैथ्स में ना एक फॉर्मूला होता है ये वाला, ठीक है, और इसको इंजीनियरिंग में बोलते हैं यार कन्वोल्यूशन, ठीक है। आज मैं इस फॉर्मूले को समझाता हूँ ये इस Multiply से लिंक कैसे है, ठीक है। ध्यान से देखिए, ये फॉर्मूला बोलता है एक नंबर है एफ टो, जैसे ये नंबर था, एक दूसरा नंबर है यार H T minus tau. T minus tau का मतलब है यार पहले सबसे पहले एच माइनस टो बनाओ, माइनस टो का मतलब होता है नंबर को रिवर्स करो, जैसे मैंने यहाँ पे किया, राइट। फिर आप क्या करो, एच टी माइनस टो करो। टी का मतलब क्या है यार, टी का मतलब है शिफ्ट करो। सो मैंने नंबर को क्या किया, शिफ्टिंग किया। और इस इंटीग्रेशन का मतलब क्या है, इस इंटीग्रेशन का मतलब है ऐड करो, इंटीग्रेशन मतलब एडिशन। सो इंटीग्रल को क्या करो, ऐड करो। तो मैंने लास्ट में क्या किया, रिजल्ट को ऐड किया और जो फाइनल रिजल्ट आया सेवन थ्री सिक्स, ये वही रिजल्ट था जो पहले आया, राइट। सो इसका मतलब ये हुआ कि जो फॉर्मूला है अब तक जो आप लोग फॉर्मूला पढ़ रहे थे F tau H T minus tau, जिसका एक्चुअली प्रैक्टिकल मीनिंग आपको समझ में नहीं आ रहा था, वो मैंने क्या किया है आपको एक तरह से Multiply में इंप्लीमेंट करके दिखाया, राइट। अब आप बोलेंगे सर ये दो नंबर में तो आपने कर दिया, क्या तीन नंबर में लगा सकते हैं इसको, ठीक है। यानी कि अगर थ्री थ्री डिजिट्स के दो Multiply हो तो क्या हम इसको इंप्लीमेंट कर सकते हैं? चलिए देख लेते हैं एक बार, ठीक है। एक तीन डिजिट का नंबर लेते हैं, उसमें करके देखते हैं ये ऑपरेशन वाकई में फ्रूटफुल है या नहीं है, ठीक है। सपोज करिए यार एक और नंबर है, वापस से लेते हैं, चलिए वन थ्री वन, तो और इसको Multiply करना है आपको वन टू वन से। चलिए नॉर्मल Multiply करेंगे, one three one cross two six two double cross one three one, total आया यार एट फाइव वन। तो रिजल्ट आया आपका वन फाइव एट फाइव वन। चलिए सेकेंड वाली अप्रोच लगाते हैं। X T first number one three one, H T second number one two one, एच माइनस टी करते हैं, रिवर्स करते हैं, वन टू वन का रिवर्स क्या हो जाएगा, ये नंबर यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, राइट, मिडल वाला मिडल में रहेगा, वो उधर चला जाएगा, वन टू वन, राइट। अब चलिए Multiply करते हैं। मैंने क्या सिखाया, सबसे पहले इसको इस तरह से लिखना है जिसे एक एक नंबर कोइंसाइड करे। वन का वन से Multiply कितना होता है यार, वन का वन से वन होता है। उसके बाद आपको वन टू वन को फिर से शिफ्ट करना है एक पोजीशन, थ्री वन जा थ्री, टू वन जा टू, थ्री प्लस टू हो गया फाइव, सो यहाँ पे लिखना है आपको फाइव। उसके बाद फिर से शिफ्टिंग करना है, सो वन टू वन यहाँ आ गया, अब हो जाएगा यार ये three six one, one plus six plus one, how much it is eight, so eight को फिर से शिफ्टिंग करके लिखना है। उसके बाद फिर क्या करना है, वन टू वन को और शिफ्ट करो इधर, और शिफ्ट करेंगे तो ये ऐसे आ जाएगा। चलिए Multiply करते हैं, थ्री प्लस टू नंबर आया फाइव, सो नंबर आया फाइव। इसके बाद एक बार और शिफ्टिंग करना है इसका, तो एक बार और शिफ्टिंग करेंगे तो ये ऐसे हो जाएगा। और अब केवल वन का वन से क्या हो रहा है, इंटरसेक्शन हो रहा है, तो रिजल्ट आएगा वन। और अब अगर आप इसको वापस से टोटल करेंगे तो रिजल्ट आएगा यार one five plus zero five eight five one. ये देखिए सबका टोटल कर लीजिए आप इन सारे नंबर्स का। सो रिजल्ट एक्चुअली वही आ रहा है जो मैंने आपको पहले बताया, रिजल्ट आ रहा है one five eight five one. That means अगर नंबर आपके यार दो डिजिट के हों, तीन के हों, चार के हों, पांच के, whatever be the number it is, the same logic will implement on multiplication. So guys आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके अपनी राय जरूर दें और बने रहिए हमारे साथ Coaching Wale ऐप पर। इस ऐप को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को प्रमोट करिए। Thank you, thank you so much.